नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे हिंदी सीखे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। देखिए, इससे पहले एक बात और आपको बताएंगे कि लाइव क्लास भी शुरू हुई है। जिनको यहाँ दिक्कत हो रही हो वो लाइव क्लास ज़रूर ज्वाइन करें, लाइव क्लास में पढ़ें और अपनी समस्या को उजागर करें, क्योंकि जब तक समस्या नहीं आएगी तब तक आपका समाधान नहीं होगा। और समस्या भी तभी आएगी जब आप पढ़ेंगे, तो पढ़ेंगे समस्या आएगी, समस्या आएगी तो समस्या का समाधान होगा, और जब समस्या का समाधान होगा तो आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो इसी के साथ हम लोग शुरुआत करते हैं। देखिए, आज का हमारा टॉपिक है हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे हम लोग। हिंदी साहित्य का इतिहास, चूंकि बहुत बड़ा हिंदी साहित्य का इतिहास है, संक्षिप्त चर्चा करते हैं और हम लोग एक एक करके पढ़ेंगे। देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास में देखा जाए तो हिंदी का आरंभ एक हजार ईस्वी से माना जाता है, एक हजार ईस्वी से। अब देखिए, जब लेखन की परंपरा का सूत्रपात हुआ, शुरुआत हुआ, तो सबसे पहले एक नाम आता है गार्सा द तासी। गार्सा द तासी ये नाम आता है, यानी इन्होंने सबसे पहले शुरुआत की। इन्होंने एक पुस्तक लिखी इस्तवार, इस्तवार इतरेत्तर, इतरेत्तर एंदुई हिंदुस्तानी। यहां पीछे दला इस्तवार इतरेत्तर एंदुई हिंदुस्तानी ये पुस्तक लिखे कौन? तो गारसा द तासी। सबसे पहले शुरुआत की है गारसा द तासी ने और ये पुस्तक लिखा द ला इस्तवार इतरेत्तर एंदुई हिंदुस्तानी। उसके बाद नाम आता है आपके जॉर्ज ग्रियर्सन का। जॉर्ज ग्रियर्सन नाम सुने होंगे, जॉर्ज ग्रियर्सन। इन्होंने पुस्तक लिखी the modern literature of Hindustan.
ध्यान दीजिएगा, लिटरेचर ऑफ हिंदुस्तान ये पुस्तक लिखे किसने? तो जॉर्ज ग्रियर्सन ने। इसके बाद नाम आया शिव सिंह सेंगर, शिव सिंह सेंगर का। शिव सिंह सेंगर ने शिव सरोज, शिव सरोज नामक पुस्तक की रचना की। और देखिए शिव सिंह सेंगर ने हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन किया, लेकिन असफल रहे, यानी इन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन नहीं कर पाया। इसके बाद नाम आता है मिश्र बंधुओं का। मिश्र बंधु, ये तीन भाई थे, मिश्र बंधु तीन भाई थे। मिश्र बंधुओं ने पुस्तक लिखी मिश्र बंधु विनोद नामक, मिश्र बंधु विनोद, और इन्होंने हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रथम काल विभाजन किया। किसने? तो मिश्र बंधुओं ने। और इसके बाद नाम आता है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास नामक पुस्तक लिखा, यानी इन्होंने जो पुस्तक लिखी हिंदी साहित्य का इतिहास। अब देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने ही समस्त हिंदी साहित्य इतिहास को, यानी हिंदी साहित्य के इतिहास को चार कालों में बांट दिया। चार कालों में हिंदी साहित्य के इतिहास को बांटे आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, जो सबसे तर्कगत और वैज्ञानिक काल विभाजन माना जाता है। तो जिसमें नाम है, देख लीजिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा जो चार हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन हुआ था, उसमें सबसे पहला नाम आता है आदिकाल। दूसरा जो नाम आता है वो भक्ति काल, तीसरा जो नाम आता है वो रीति काल, और चौथा जो नाम आता है वो आपका है आधुनिक काल। आधुनिक काल, ध्यान दीजिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने भागों में बांटा? तो चार भागों में। यदि आपका क्वेश्चन ऐसे बने कि हिंदी साहित्य के इतिहास को कितने कालों में बांटा जा सकता है, तो कितने कालों में? तो चार काल में। यदि पूछा जाए कि सबसे तर्कगत और वैज्ञानिक काल विभाजन किसका रहा, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। पूछा जाए कि गारसा दतासी की पुस्तक तो दला, इतवार, इतरेतर, एंदुई हिंदुस्तानी। और यदि पूछा जाए the modern vernacular literature of Hindustan के लेखक तो आपके जॉर्ज ग्रियर्सन। शिव सिंह सेंगर, यदि मान लीजिए पूछा जाए कि शिव सरोज किसने लिखा तो शिव सिंह सेंगर ने। और उसके बाद पूछा जाए कि हिंदी साहित्य के इतिहास को चार कालों में तर्कगत और वैज्ञानिक भागों में बांटने का काम किसने किया तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। अब देखिए हम लोग आदिकाल को पढ़ेंगे, उसके बाद भक्ति काल को पढ़ेंगे, फिर रीति काल को पढ़ेंगे और फिर आधुनिक काल को पढ़ेंगे। इस आधुनिक काल को गद्य काल के नाम से भी जानते हैं। तो देखिए ये थोड़ा सा हम लोग परिचय करेंगे, उसके बाद कल हम आपको हिंदी साहित्य के आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा जो हिंदी साहित्य के इतिहास का काल विभाजन हुआ है, इसके काल विभाजन को करके और एक एक काल को हम लोग पढ़ेंगे। आदिकाल, आदिकाल का समय, आदिकाल की रचनाएं, आदिकाल के कवि और आदिकाल को और किन किन नामों से जानते हैं, ये हम लोग पढ़ेंगे आदिकाल में। फिर देखिए भक्ति काल में पढ़ेंगे, भक्ति काल का समय, भक्ति काल के कवि, भक्ति काल की रचनाएं और भक्ति काल को हिंदी साहित्य के इतिहास का स्वर्ण युग भी कहते हैं, ये सबसे सराहनीय युग रहा। और उसके बाद रीति काल को पढ़ेंगे, रीति काल के सम, समय को जानेंगे। आधुनिक काल और गद्य काल में हम लोग भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, सब युगों को पढ़ेंगे। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि कल हम लोग पढ़ेंगे, आज छोड़ते हैं क्योंकि ये साधारण सा आपको एक फार्मूला दिए हैं कि अब साहित्य शुरुआत हो गया है। कल आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा ये चार काल और किस काल के कौन कौन से नाम, जैसे देखिए तमाम एग्जामों में पूछा गया है कि आदिकाल को वीरगाथा काल का नाम किसने दिया, बीजोपन काल का नाम किसने दिया, सिद्ध सामंत काल का नाम किसने दिया, तो ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे आदिकाल में। तो आज के लिए इतना ही, आप लोग का दिन शुभ रहे, नमस्कार। और आप लोग लाइव क्लास अवश्य देखें, हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा। और हम आपको ये साहित्य का जो भी ट्रिक देंगे, ये इसमें जो कवियों को देंगे वो सब ट्रिक से देंगे, ट्रिक से याद करवाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार।